नमस्कार दोस्तों, भगवान आपसे एक भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हो। दोस्तों, आज मैं आपसे को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर आपकी जो क्वेरी है उन सभी का डिटेल में आंसर रहेगा। तो प्रश्न ये है कि किस तरीके का काम या करियर आपके लिए ज़्यादा सुटेबल रहेगा और किन सारी बातों से आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देख सकेंगे कि आपकी जो माइंड लाइन है वो डिक्लाइन होकर के चंद्र के क्षेत्र में जा रही है। जब भी चंद्र के क्षेत्र में मस्तिष्क रेखा जाती है तो ऐसे जातक रहस्यमय विद्याओं के प्रति बहुत ज़्यादा रुचि रखने वालों में से होते हैं, बहुत ज़्यादा गहन अध्ययन कर पाते हैं, हर बात के जड़ तक पहुंच पाते हैं। लेकिन ये जो माइंड लाइन होती है ये प्रैक्टिकल लॉजिकल नॉलेज के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं मानी जाती है। यह बेसिकली व्यक्ति को इमेजिनेटिव बनाती है, रिसर्चर बनाती है, डीप थिंकर बनाती है और मेनली क्रिएटिव बनाती है। तो वह सभी काम जिसमें आप अपनी क्रिएटिविटी, आर्ट अथवा अपने पैशन, हॉबी, इंटरेस्ट को फॉलो कर सके, वो सभी काम आपके लिए ही बना है और आपको उन सभी कार्यों में सफलता भी मिलेगा। क्योंकि यह माइंड लाइन two plus two four करना अच्छे से नहीं जानती है, लेकिन कोई भी चीज़ क्रिएट करना, कोई नई चीज़ बना देना या अपने अनुसार किसी भी तरह का काम करना बहुत अच्छे से जानती है। इसीलिए यह इमेजिनेटिव और क्रिएटिव माइंड सेट को रिप्रेजेंट करती है। और इस तरीके के जब भी कॉम्बिनेशन पाए जाते हैं तो B A, B com, M B A, commerce से रिलेटेड सारे फील्ड में ऐसे जातकों की रुचि अथवा सफलता दोनों देखने को मिलता है। क्योंकि यह कॉम्बिनेशन ओवरऑल व्यक्ति को लगातार प्रैक्टिस कराता है किसी काम को लेकर के और अंततः सफलता भी, भी दिलाता है। तो कॉमर्स फील्ड इनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। दूसरा, अपने किसी आर्ट पैशन को डेफिनेटली फॉलो करें, क्योंकि जो अपर में ये लाइन्स आप देख रहे हैं ये सपोर्टिव हार्ट लाइन होती है और इसे गर्डल ऑफ वीनस भी कहते हैं। और गर्डल ऑफ वीनस जब भी होता है तो ऐसे जातक अपने पैशन हॉबी को फॉलो करके बहुत ज़्यादा सफल होते हैं या नाम ख्याति पाते हैं। यह बेसिकली व्यक्ति को एक तरीके से इंडिपेंडेंट टाइप का नेचर पर्सनैलिटी बिल्ड करता है, जिसके कारण बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस में या किसी के अंडर में या रूल्स रेगुलेशन को फॉलो करके ज़्यादा समय रह नहीं पाते हैं या काम नहीं कर पाते हैं। तो अपनी स्वेच्छा, अपनी इच्छा अनुसार अपने स्तर पर या इंडिपेंडेंटली काम करने की चाहत को यह बहुत ज़्यादा बढ़ावा देता है। और अगर ऐसा नहीं होता है तो मूड स्विंग जैसे इश्यूज बहुत ज़्यादा इसमें देखने को मिलते हैं। तो मूड स्विंग भी अगर ठीक करना हो, इमोशन स्टेबिलिटी भी लाना हो, ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग से भी दूर रहना हो, तो अपने इंटरेस्ट पैशन को डेफिनेटली फॉलो करना चाहिए। और यहाँ पर जो फिंगर के ऊपर आप देखेंगे तो आड़ी रेखाएं आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी, या आड़ी रेखाएं बार बार रिश्तों में अनबन मतभेद देता है, या फिर क्लोज रिलेशंस बहुत कम देखने को मिलते हैं, मित्र, दोस्त, यार या सगे संबंधी थोड़े कम बनते हैं। क्योंकि इस कंडीशन में जब आड़ी रेखा होती है तो ये इस बात को रिप्रेजेंट कर रहा है कि बहुत जल्दी ऐसा व्यक्ति बुरा मान रहा है, हर छोटी छोटी बातों पर थोड़ा ज़्यादा सोच विचार कर ले रहे हैं। और इसी कारण से किसी भी रिश्ते में पूर्णतः विश्वास होना या कोई भी रिश्ता लंबा चलना ये थोड़ा मुश्किल देखने को मिलता है। तो यहाँ पर इसके लिए आपको सबसे पहले आपका जो luck line है उसी को फॉलो करना ज़रूरी है। जैसे कि जब मून luck line की अवेलेबिलिटी पाम में होती है तो ये कंफर्मेशन देती है कि ऐसे व्यक्ति का भाग्योदय जन्म स्थान से दूर जाकर के होगा। इसलिए जो ये अर्थात ये बाहर कहीं पर भी जा रहे हैं, ये इनके लिए बहुत ज़्यादा शुभ फलकारी रहेगा क्योंकि वहाँ से इनका भाग्य उत्पन्न हो रहा है। मदर के द्वारा सपोर्ट भी अच्छा खासा मिलता है। बाहरी दुनिया लोगों से सहयोग अच्छा मिलने के कारण दोस्त मित्र यार जिसकी भी कमी हो वो भी पूरी हो जाएगी। अब जैसे यहाँ पर हम देखें तो जो सहयोगी रेखा है वो निश्चित रूप से जागृत अवस्था में आ रही है, लेकिन ये सहयोगी रेखा पूर्णतः लाभ इनको 19 के उम्र के बाद में देगी। तो 19 के उम्र के बाद से अपने लोग जीवन में मिलना या दूसरों से अच्छा सहयोग मिलना शुरू होगा। लेकिन ये मून luck line इस बात को रिप्रेजेंट कर रही है कि अगर एजुकेशन बर्थ प्लेस से दूर लिया जाए तो वो डेफिनेटली फ़ायदेमंद साबित हो जाता है। At the end mind line के एंड में बायफोर्क का साइन है जो क्रिएटिव पर्सनैलिटी को और ज़्यादा बढ़ावा दे देता है और इस कंडीशन में मल्टीटास्किंग नेचर और मल्टीपल इंटरेस्ट होता है। तो आगे चल करके डबल सोर्स ऑफ अर्निंग होने के हंड्रेड परसेंट चांसेस है आपके पाम में। और यहाँ पर जो प्रोग्रेस लाइन life line से निकली है करेक्ट 18 एंड 19 के एज से निकली है, तो 19 के एज से कंटिन्यूस लाइफ में प्रोग्रेस होना, अर्निंग होना या स्टेबिलिटी, फाइनेंस, हेल्थ, मेंटलिटी के रिगार्डिंग आ जाना, ये देखने को मिलेगा। अभी की कंडीशन में इनको रेगुलर बेस्ड मेडिटेशन करना चाहिए क्योंकि छोटा सा आइलैंड का फॉर्मेशन है माइंड लाइन पे जो मेंटल स्ट्रेस और कन्फ्यूजन्स क्रिएट करता है। क्योंकि यहाँ पर हम सन माउंट को देखें तो सन माउंट पे बहुत सारी आड़ी रेखा होने के कारण बहुत जल्दी किसी भी काम में डिसइंटरेस्ट आ जाता है या आधे अधूरे काम देखने को मिलते हैं या किसी काम का पूरा परिणाम नहीं आता या मन नहीं लगता है अथवा फोकस में कमी होती है। तो ये कोई चिंतात्मक बात नहीं है। शुरुआती तौर पे अधिकतर ऐसी रेखाएँ इस तरीके के नकारात्मक प्रभाव देती है, भटकाती है, लेकिन इसका उपाय करने से तुरंत लाभ मिलता है। तो माइंड लाइन के लिए रेगुलर बेस्ड मेडिटेशन करना, योग क्रिया करना और ओम चैंटिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और सूर्य के लिए यानी करियर में स्टेबिलिटी के लिए, लाइफ में सक्सेस के लिए, नेम फेम रिस्पेक्ट और वेल्थफुल पर्सनैलिटी होने के लिए आपको सन रेमेडी के अतिरिक्त सूर्य को रेगुलर बेस्ड अर्घ देना अभी से ही बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अगर ये काम आप कर लेते हैं तो धीरे धीरे कर आपके एजुकेशन में बहुत आपको हेल्प मिलेगी, ब्रेक नहीं आएगा, कंसिस्टेंसी के बेसिस पे आप प्रोग्रेस अपने लाइफ में करते हुए देखने को मिल जाएंगे। और जहाँ तक रहा इंडिपेंडेंट वर्क, बिजनेस, इन सारी चीज़ों का सवाल, तो बायफोर्क का, का जो भी साइन होता है ये व्यक्ति को सेल्फ एम्प्लॉयड तो बनाता है या, या फिर अपने काम से व्यक्ति को बहुत ज़्यादा तरक्की दिलाता है। फिलहाल कोई बिजनेस का यहाँ पर सिग्निफिकेंस नहीं है, लेकिन बहुत माइन्यूट लेवल पे हल्की हल्की मरकरी लाइन डेवलप्ड है, मरकरी माउंट पे भी मल्टीपल लाइन्स आ रही है। तो आप अपने लर्निंग पे और अपने स्किल्स या स्पेशलाइजेशन को डेवलप करने पे ज़्यादा ध्यान दीजिए, तो ये आपके लिए ज़्यादा फ्रूटफुल और बेनिफिशियल रहेगा। और स्ट्रेस फ्री लाइफ जीने की कोशिश करिए जिसमें बहुत ज़्यादा बर्डन अपने मेंटेलिटी पे आने ना दें, जैसे कि ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग से कोसों दूर रहना, और ये सारे रेमेडी ये सब काम करवाएगा। यव का साइन आपको मटेरियलिज्म और लाइफ की क्वालिटी बहुत ज़्यादा इंप्रूव करेगा, इसीलिए आगे चल के आपके जीवन में बहुत अधिक सुख सुविधाएं रहेंगी। लिटिल फिंगर में जिस भी तरह के गैप मेंटेन होते हैं तो इसका तात्पर्य होता है कि ऐसा व्यक्ति सुनेंगे सबकी लेकिन करेंगे अपने मन की, इसीलिए इंडिपेंडेंट वर्क से ज़्यादा लाभ है। और यहाँ पर थोड़ा इसका झुकाव बाकी फिंगर के तरफ है तो फैमिली ओरिएंटेड पर्सनैलिटी रहेगा, लेकिन बर्थ प्लेस से दूर सेटलमेंट होने के चांसेस अथवा सन रेमेडी के बाद में अच्छे जॉब अपॉर्चुनिटी के आने के चांसेस डेफिनेटली देखने को मिलेंगे। तो ओवरऑल अपने खुद के काम से आपको आपकी लाइफ में ज़्यादा तरक्की, क्योंकि इस तरीके के तीनों सिग्निफिकेंस अपने वर्क से होने वाले एक्सट्रीम प्रोग्रेस को रिप्रेजेंट करता है। लेफ्ट पाम में भी हम देखेंगे तो यहाँ पर हम एक चीज़ देख सकेंगे कि life line एक तरफ एंड हो रही है और दूसरी तरफ बाहर की तरफ झुक रही है। तो बर्थ प्लेस से दूर खुद का कारोबार होना, खुद का काम स्थापित होना और पूर्णतः सेटलमेंट होना, ये सब कुछ ये फिश सिंबल का साइन भी कंफर्म कर रहा है। तो सीए में भी आप आगे जा सकते हैं क्योंकि ये माइंड लाइन आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेगी डीप स्टडीज़ के लिए। और सतर्क रहने की अगर आवश्यकता है तो आपको इस चीज़ की आवश्यकता है कि जब भी लिटिल फिंगर झुकती है बाकी फिंगर की तरफ थोड़ा सा टिल्टेड होकर के, तो उस कंडीशन में बहुत जल्दी दूसरों के बातों में आने से बचना है। खुद का एनालिसिस, खुद की अंडरस्टैंडिंग के अकॉर्डिंगली ज़्यादा वर्क करना है और अपने लॉजिक्स को ज़्यादा इंक्रीज़ करने पे ध्यान देना है, डीप नॉलेज पे ज़्यादा फोकस करना है। फिंगर के बीच के गैप अधिक खर्चीलापन व्यक्ति को करवा देते हैं और ओपन माइंडेड टाइप का नेचर पर्सनैलिटी देते हैं। तो इसमें भी सतर्कता ये रखनी है कि आपको गलत संगत आदत लोगों से दूर रहना है, क्योंकि इस तरीके के कॉम्बिनेशन अधिक खर्चे अय्याशी में भी व्यक्ति के करवाते हैं। ऐसा कोई भी प्रोमिनेंट सिग्निफिकेंस नहीं है कि आपके साथ ये होगा, लेकिन ये सब जो भी कुछ होने के चांसेस रहेंगे वो सराउंडिंग के ऊपर डिपेंड करता है। तो अपने सराउंडिंग पे ज़्यादा वर्क करें, जैसे कि खाली पैर चलना, सात्विक किस्म का व्यक्तित्व रखना, आध्यात्मिक होना, और बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इन आड़ी रेखाओं को ख़त्म करने के लिए। जो भी ये सब आड़ी रेखाएं, सब वरीज लाइन है, इन सबको ख़त्म करने के लिए सकारात्मक सोच रवैया रखना, यानी अच्छी चीज़ें सुनना, देखना, पढ़ना, बोलना। कितना भी नेगेटिविटी क्यों ना शो हो, एट द एंड आपको पॉजिटिविटी ही डिलीवर करना है। आपके वाइब्स को, सराउंडिंग्स को, इन्वायरमेंट को और एट द एंड लाइफ को बहुत ज़्यादा पॉजिटिव करता चला जाएगा। तो इस पर ही ज़्यादा ध्यान दें और सूर्य को अपने बल दें तो लाइफ के प्रति विज़न इंक्रीज़ होगा, गोल, डेडिकेशन, एम के प्रति बढ़ेगा और ओवरऑल लाइफ में आपको एक्सपेक्टेड गेन, सक्सेस और वेल्थ, प्रॉस्पेरिटी प्लस फेम, ये सब कुछ देखने को ईजिली मिलेगा। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण जानकारी आपके हाथ से रिलेटेड। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। कोई और अगर रह गया हो तो ज़रूर पूछें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।